आस्तीन का डिजाइन बनाने के लिए हमने आस्तीन की लंबाई ग्यारह इंच ली है। अब आस्तीन में डिजाइन बनाने के लिए हमें ऐसे बकरम की कटिंग कर लेनी है। डिजाइन की लंबाई और चौड़ाई आपको ऐसे नाप लेनी है और इस्त्री की सहायता से बकरम को आपको कपड़े पे चिपका देना है। अब हम किनारे की साइड से कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे। जिस शेप में हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ से धागे को कट करना है। धागे को कट करने के बाद नीचे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर देंगे। अब हम आस्तीन के कपड़े को ओपन करेंगे और बकरम वाले डिजाइन को हम यहाँ पे ऐसे लगाएंगे। जिस शेप में हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ से धागे को कट करना है और अंदर की साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। जिस शेप में हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करना है। अब हमें बीच में कोने की साइड में ऐसे कट कर लेना है। आस्तीन के कपड़े को उल्टा करते हुए अब हम बकरम को सीधा करेंगे। बकरम को परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हमें इसे इस्त्री कर लेना है। इस्त्री करने पे हमारा बकरम परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने इसे इस्त्री कर लिया है। अब हम आस्तीन के कपड़े को सीधा कर लेंगे। इसमें डिजाइन बनाने के लिए फ्रेंड अब हमें ऐसे बकरम की कटिंग करनी है। डिजाइन की लंबाई कितनी है? डिजाइन की लंबाई साढ़े सात इंच है और डिजाइन की चौड़ाई साढ़े चार इंच है। इसे इस्त्री की सहायता से आपको कपड़े पे ऐसे चिपका देना है और कपड़े को किनारे की साइड से ऐसे फोल्ड करते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हमें कपड़े को दूसरे साइड से फोल्ड करना है, तो यहाँ से हम ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। जिस शेप में हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम कपड़े को फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो फ्रेंड, हमने कपड़े को फोल्ड करके बकरम के ऊपर सिलाई कर ली है।
इस डिज़ाइन को तैयार करने के लिए अब हमें डोरी लेना है तो डोरी की हमें इस तरीके से कटिंग कर लेना है। डोरी की लंबाई दो इंच है। डोरी को ऐसे फोल्ड करके हमें डिज़ाइन में यहाँ पे ऐसे लगाना है और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। एक के बगल में एक हम ऐसे डोरी को फोल्ड करके लगाते जाएँगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। सेम स्टेप को फॉलो करते हुए हम इसके दूसरे साइड में भी डोरी वाली डिज़ाइन बना लेंगे। तो ये देखिए हमने दूसरे साइड में भी डोरी वाली डिज़ाइन बना ली है। अब हमें इस डिज़ाइन को आस्तीन के कपड़े पे लगाना है। तो आस्तीन के कपड़े पे हम डिज़ाइन को ऐसे लगाएँगे। अब हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। तो जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है। ऊपर की साइड का डिज़ाइन तैयार करने के बाद अब हमें नीचे के साइड का डिज़ाइन तैयार करना है। तो उसके लिए हम एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की चौड़ाई साढ़े चार इंच है और कपड़े की लंबाई आस्तीन की चौड़ाई के बराबर लेना है। कपड़े को ऐसे फोल्ड करते हुए हम इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और सेफ्टी पिन की सहायता से हम कपड़े को अब सीधा कर लेंगे। तो ऐसे हमें इसे अच्छे से सीधा कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने बहुत ही ईजिली इसे सीधा कर लिया है। अब इसे अच्छे से हम बराबर कर लेंगे। इसे अच्छे से सीधा करने के बाद हमें इसे इस्त्री कर लेना है। इस्त्री करने के बाद हमें इसके बीच में ऐसे चूनट बनाते हुए बीच में बटन लगा देना है। तो फ्रेंड, ये देखिए हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें इस डिज़ाइन को नीचे की साइड में, आस्तीन के नीचे की साइड में ऐसे लगाना है। अब हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। अब हम दूसरे साइड में सिलाई चला लेंगे। तो इस तरीके से हम इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। अब हमें किनारे के साइड से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर देनी है।
एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद सुई धागा के मदद से हमें इन दोनों डिजाइनों को ज्वाइंट कर देना है, इस वाले डिजाइन को और इस वाले डिजाइन को, और ऊपर की साइड में यहाँ पे बटन लगाना है ऐसे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिजाइन के साथ। Thanks for watching.